सो ही नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है KARAN है। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये है हमारे पास Snapdragon 865 Qualcomm Snapdragon device नहीं है। एक्चुअली ये एक बहुत ही कमाल का दिखने वाला boot animation है। इस तरह से आपका डिवाइस जो है ऑन होगा, बहुत ही कमाल का और शानदार लगने वाला ये boot animation है। आप इसे अपने डिवाइस में यूज़ कर सकते हैं और इसे टेस्ट किया गया है ए ओ एस पी के डिवाइसेस में, यानी कि अगर आप गूगल पिक्सल के डिवाइस यूज़ कर रहे हैं या कोई A O S P custom ROM use कर रहे हैं, आप उस पर इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसको शाओमी के डिवाइसेस में ट्राई किया था, यानी कि शाओमी की मी you आई के रोम्स में ट्राई करा था, वहाँ पे ये चीज़ काम नहीं करी थी, लेकिन यहाँ पे A O S P based ROMs में ये चीज़ काम कर रही है। ये एक magisk module है जिसको आप as a boot animation install कर सकते हो। बहुत ही कमाल का लगने वाला boot animation, अगर आपको पसंद ना आए तो आप इसे अनइंस्टॉल भी ईजिली कर सकते हो। तो कैसे इस boot animation को इंस्टॉल करना है उसके बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। Let's get started. Guys, उसके लिए आपको एक फ़ाइल डाउनलोड करनी है जिसका लिंक आपको मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। उस फाइल का नाम है S D eight sixty five dot zip और इस फाइल को आपको as a Magisk module install करना है। अगर आपको इसको as a Magisk module install करना है आप तब भी इंस्टॉल कर सकते हैं, नहीं तो आपको और भी एक अच्छा तरीका मैं बता देता हूँ, मैं आपको करके नहीं दिखाऊंगा। मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर लिया, मैंने आपको एक बार फिर से आपको दिखा दूंगा किस तरह से boot animation काम करता है। अगर हमें इसे इस boot animation को मैनुअली आपके डिवाइस में इंस्टॉल करना है तो वो आप कैसे करते हैं, आपको इस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है। आप चलेंगे यहाँ पर और मैं अपने केस में मी एक्सप्लोरर को यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई और एक्सप्लोरर भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ पर एक बार के लिए कर लेता हूँ एक्सट्रैक्ट और इसे हमने कर लिया है एक्सट्रैक्ट। और उसके बाद आप यहाँ पर चलेंगे, आपके पास एक boot animation की फाइल होगी, ये देखिए boot animation डॉट जिप। आप इसको मैनुअली यहाँ से कॉपी करेंगे, उसके बाद आप उसको कहाँ पे पेस्ट करेंगे, आपको जाना अपने डिवाइस के रूट डायरेक्टरी में। यहाँ पर आपको जाना है आपके डिवाइस के सिस्टम में। यहाँ पर आपके पास एक फोल्डर होगा मीडिया के नाम से। अगर मीडिया का फोल्डर यहाँ पर अवेलेबल है तो ठीक है, नहीं तो आपको प्रोडक्ट के फोल्डर के अंदर आपको ये मीडिया फोल्डर देखने को मिल जाएगा। दोनों में चीज़ सेम ही है। आप देखेंगे आपके पास boot animation dot zip file आ जाएगी। इस समय फिलहाल मैंने already as a Magisk module इसको इंस्टॉल करा हुआ है, इसलिए आपको इस तरह से शो होगा। आपको करना क्या है, आपको इसको यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे कर देना है पेस्ट, पुराने वाले को कर देना है डिलीट। ये आपको ऑलरेडी पता हो किस तरह से आप boot animation इसको इंस्टॉल करते हैं। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। अगर आपको इसको एज magisk module इंस्टॉल करना है तो वो आप कैसे करेंगे, आपको जाना है अपने डिवाइस के magisk मैनेजर में। magisk में चलेंगे तो आपके पास कोई भी लेटेस्ट magisk वर्जन इंस्टॉल होना चाहिए। मेरे केस में magisk का 21.2 वर्जन इंस्टॉल कर किया हुआ है मैंने और ये Android वर्जन 11 यूज़ कर रहा हूँ अपने केस में मैं। आप Android वर्जन 10 पे भी इसको टेस्ट कर सकते हैं, वहाँ पर भी ये चीज़ अच्छे तरीके से काम करेगी। आपको जाना है आपके यहाँ पे वाले ऑप्शन पे, आपको जाना है इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज में। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइल दिखेगी S D eight sixty five dot zip. आपको बस इसे यहाँ पर क्लिक करना है और आपको ओके कर देना है। आपके डिवाइस में boot animation इंस्टॉल हो जाएगा। मैंने इसको ऑलरेडी इंस्टॉल करा हुआ और इसका जो आपको देखने को मिलेगा वो आपको देखेगा ब्लैक शार्क boot animation. इस तरह से आपको इसकी फ़ाइल देखने को मिल जाएगी और ये आपके डिवाइस में इंस्टॉल हो जाएगा।
मैं एक बार फिर से आपको अपने डिवाइस को एक बार रीबूट करके दिखा देता हूँ कि जैसे मैंने इसको इंस्टॉल करा था तो मुझे किस तरह की लुक देखने को मिली थी अपने डिवाइस के boot animation में। अगर आप इसको अनइंस्टॉल करना है तो वो भी काफ़ी ईजी है, आपको जस्ट वहाँ पे क्लिक करना है magisk के वाले बटन पर, डिलीट वाले बटन पर, आपके डिवाइस से ही boot animation अनइंस्टॉल हो जाएगा और दूसरा जो नेचुरल जो नॉर्मल आपका जो डिफ़ॉल्ट boot animation था वो आ जाएगा। हमने अपने डिवाइस को लिया एक बार के लिए रीबूट और थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। जैसे ही आपको boot animation दिखेगा मैं आपको बता दूंगा। हमें सबसे पहले यहाँ पर लोगो, उसके बाद हमारे पास आएगा ये देखिए boot animation Snapdragon 865 Elite gaming, और ये boot animation देखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त लगता है, बहुत ही ज़बरदस्त लुक देता है आपके डिवाइस को और काफ़ी अच्छा कस्टम boot animation है। इसको आप अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं। बस यही सब था आज की इस वीडियो में। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमेशा की तरह लाइक शेयर करना मत भूलना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दो। This was all, thanks for watching, goodbye.